अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, इस वीडियो में हम जमात हफ्तुम के जुग़राफ़िया के सबक नंबर तीन मद्दो जज़र के अगले मौज़ू मौजें इसके मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। हम जब गरम चाय या गरम दूध पीते वक्त इसको फूंकते हैं तो प्याली के दूध या चाय में लहरें पैदा होती है। इसी तरह हवाओं के ज़रिए मिलने वाली कुव्वत यानी तवानाई की वजह से पानी हरकत करता है। समंदरी पानी हवाओं की वजह से ही आगे की जानिब खिसकता जाता है और इससे पानी में लहरें पैदा होती है। इन्हीं लहरों को मौजें कहते हैं। मौजों की वजह से समंदर का पानी ऊपर नीचे और कभी आगे पीछे होता है। ये मौजें अपने अंदर मौजूद तवानाई को साहिल तक ले आती है और साहिल के उथले हिस्से से टकरा कर दूर तक फैल जाती है। समंदर की सतह पर छोटी बड़ी मौजें मुसलसल आती जाती रहती है। मौजों की तश्कील भी एक कुदरती और मुकर्ररा वाक़या है। अब मौजों की बनावट को समझते हैं। हवाओं की वजह से समंदर का पानी ऊपर उठ जाता है और इसके करीब एक नशीबी हिस्सा तैयार होता है। मौज के बुलंद हिस्से को फराज और निचले हिस्से को नशीब कहते हैं। एक ही सिमत में तेज़ रफ्तारी से बहने वाली हवाओं से बुलंद मौजें तैयार होती है। नशीब और फराज का उमूदी फासला मौज की बुलंदी कहलाता है, जबकि दो नशीब या दो फराज का उफ़क़ी फासला मौज की लंबाई कहलाता है। मौज की बुलंदी, लंबाई और रफ्तार का इन्हिसार हवाओं की रफ्तार पर होता है। मतलब हवा की रफ्तार जितनी ज़्यादा रहेगी, मौजों की बुलंदी, लंबाई और रफ्तार भी उतनी ही ज़्यादा रहेंगी। आइए अब हम मौजों की रफ्तार को समझते हैं। हम देखते हैं कि तैरने वाली कोई शय अगर दूर समंदर में फेंक दी जाए तो वो शय मौजों के साथ वहीं ऊपर नीचे हरकत करती हुई दिखाई देती है, वो साहिल तक नहीं आती। इससे ये ज़ाहिर होता है कि मौजों का पानी आगे नहीं आता। अज़ीज़ तलबा, इसलिए इस बात को ज़हन नशीन रखें कि यहाँ मौजों का पानी नहीं बहता, बल्कि पानी में पैदा होने वाली तवानाई की तरसील होती है, यानी तवानाई एक मकाम से दूसरे मकाम तक पहुँचती है।
मौजों के पैदा होने का ख़ास सबब हवाएँ हैं, लेकिन कभी कभी समंदरी फ़र्श के नीचे होने वाले ज़लज़ले और समंदरी फ़र्श पर फटने वाले आतिश फ़िशां की वजह से भी समंदर में मौजें पैदा होती हैं। ऐसी मौजों की बुलंदी उथले साहिली इलाकों में बहुत ज़्यादा होती है। ये मौजें निहायत ही तबाहकुन होती हैं और इनकी वजह से बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान होता है। इन तबाहकुन मौजों को सुनामी कहते हैं। सुनामी ये एक जापानी लफ्ज़ है जिसके मायने समंदरी तूफ़ान के हैं। साल 2004 में जज़ाइर समात्रा और इंडोनेशिया के करीब आए समंदरी ज़लज़ले की वजह से बहुत बुलंद सुनामी मौजें पैदा हुई थी। इन मौजों की ज़द में भारत का मशरिकी साहिल और श्रीलंका भी आए थे।